नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Vodafone Idea limited के बारे में। जी हाँ दोस्तों, पिछले वीडियो मैंने बनाया था Vodafone Idea limited में लौटेगी भयंकर तेजी, और वो वीडियो आप लोगों ने देखा, उस पर बहुत सारा प्यार दिया, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो जी हाँ दोस्तों, Vodafone Idea को लेकर यदि आप चिंतित हैं और ये सोच रहे हैं कि यार इसमें तो बावन वीक का नया रिकॉर्ड बना दिया और आज जो है साढ़े चार परसेंट की गिरावट आई, कहीं फिर से दस रुपये के नीचे ना चला जाए। कई लोग इस सोच में डूबे होंगे और कई लोग सोचेंगे कि यार यार बढ़ना है तो बढ़ गया, अब घटेगा, अब हमें इसमें अपना प्रॉफिट बुक करना चाहिए। जी हाँ, आपका सोचना ठीक है, लेकिन यदि आप एक इन्वेस्टर हैं तो ये चीज़ें आप लोगों के लिए मायने नहीं रखती है, क्योंकि ये शॉर्ट टर्म की चीज़ें नहीं है, लॉन्ग टर्म के बारे में आपको सोचना चाहिए। और आज जो न्यूज़ निकल के आ रही है दोस्तों Vodafone Idea limited में, ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। और अगर यदि ये डील होती है, यदि ये डील होती है और गवर्नमेंट इसको अलाउ कर देती है, तो फिर Vodafone Idea limited में एक भयंकर तेजी आपको देखने को मिल सकती है, जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था। तो कौन सी न्यूज़ है दोस्तों, इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों Vodafone Idea जो है, जितनी भी वैक्सीन वैक्सीनेशन कंपनी है, यानी कि जितनी भी इंडिया में वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां हैं, उनको जो है टैक्स सर्विस प्रोवाइड करने की बात कर रही है और उनको ऑफर दे रही है कि वो जो है उन कंपनियों के जो है टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। और इंडिया में आपको पता होगा कि दो ऐसी इंडियन कंपनियां हैं जो वैक्सीन कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन बनाई हैं, जिसमें सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और भारत बायो बायोटेक। तो भारत बायोटेक और serum serum institute of India को जो है Vodafone Idea limited ये ऑफर दे रहा है कि वो जो है उनको आईओटी सॉल्यूशन यानी कि इंफॉर्मेशन ऑफ टेक्नोलॉजी का सॉल्यूशन प्रोवाइड करेगा, जिससे वो अपने सप्लाई चेन को और अपने कार्य को जो है time to time real time में ट्रैक कर सकें। जी हाँ दोस्तों, Vodafone Idea limited tax service भी प्रोवाइड कर रहा है और Vodafone Idea limited उनको ऑफर दे रहा है कि उनकी कंपनी का मॉनिटर और उनके वैक्सी वैक्सीन्स का जो कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन है उनके प्रोड्यूस यानी फैक्ट्री से निकलने से लेकर और डोज देने तक पूरा का पूरा जो है डिटेल वहाँ पे उन लोगों को मॉनिटर मॉनिटरिंग की सुविधा प्रदान करेगा। क्योंकि इंडिया में अभी वैक्सीन का टीका स्टार्ट हो गया लगना, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा ह्यूज मात्रा में लगने वाला, लगभग हर एक आदमी को वैक्सीन लगेगा कोविड नाइन्टीन का। तो इसमें जो है सबसे बड़ी फार्मा कंपनियों के लिए चैलेंज है कि उनके ट्रांसपोर्टेशन और एयर ट्रांसपोर्टेशन हो गया, रोड ट्रांसपोर्टेशन हो गया, और कितने लोगों को डोज दिया गया, कितने लोगों को नहीं दिया गया, उनके सप्लाई चेन को विजिबिलिटी और कोल्ड चेन सिस्टम को मॉनिटर करना एक चैलेंजिंग का काम है। तो Vodafone Idea limited इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहती है और वो कंपनियों को ऑफर दे रही है कि हम जो है आपकी वैक्सीन की कम जो आप डेवलप कर रहे हैं उसके प्रोडक्शन से लेकर उसके जो है डोज तक का पूरा डिटेल जो है हम आपको प्रोवाइड करेंगे और उसको जो है जो है डिजिटली तरीके से जो है हम आपको एक सुविधा प्रोवाइड करेंगे जिससे आप ऑनलाइन टाइम टू टाइम उसे रियल टाइम बेस पे जो है आप ट्रैक कर सकें कि कितने लोगों को वैक्सीन लगा, आपका लॉजिस्टिक सिस्टम कैसे कार्य कर रहा है, आपके जो कार्गो ऑपरेटर हैं वो कितना कॉस्ट आ रहा है, वो कैसे काम कर रहे हैं, सीरम की टेम्परेचर कितनी है, यानी कि पूरा का पूरा आप ट्रैकिंग, पूरा का पूरा आईटी सोल्यूशन प्रोवाइड करने की बात यहाँ पर Vodafone Idea लिमिटेड की तरफ से रखी गई है। हालांकि अभी इस बात की पूरी तरह से पुष्टि नहीं हुई है, Vodafone Idea ने ये अपना ऑफर रखा है, लेकिन इस आ, आपको पता होगा कि Vodafone Idea लिमिटेड जो है गीगानेट 5G technology के साथ काम कर रहा है। तो इससे जो है आ, जितनी भी कोवैक्सीन कंपनियां हैं जो वैक्सीन डेवलप कर रही हैं, वे अपने मेडिकल टीम स्टाफ और जो उनके वर्कर्स हैं, यानी कि छोटे लेवल से लेकर बड़े स्तर तक का जितने भी एडमिनिस्ट्रेटर वर्क हैं उनको जो है इफेक्टिव तरीके से जो है वो ट्रैक कर सकते हैं। यानी कि Vodafone Idea लिमिटेड का यहाँ पर प्रस्ताव बिल्कुल जायज़ है। और इसके अलावा तीन अन्य कंपनियां जो हैं, बड़ी टेलीकम्युनिकेशन कंपनियां जो हैं इस होड़ में लगी हुई हैं और सरकार से वो अपील कर रही हैं और सरकार के फैसले का वेट कर रही हैं कि उनको जो है एक जितनी भी वैक्सीन वाली कंपनियां हैं उनको इजाज़त दें कि वो जो है जितने लोगों को वैक्सीन का टीका लगाया जाए तो उनके सेलफोन पे जो है टेक्स्ट वाया टेक्स्ट मैसेज, यानी कि मैसेज के माध्यम से उनको जो है सर्विस प्रोवाइड करें। इसके अलावा गवर्नमेंट भी CoWIN CoWIN win mobile app launch करने जा रही है, जिससे कि इसमें आसानी से ट्रैकिंग हो सकेगा कि जो लोग कोरोना वायरस से ग्रसित हुए ग्रसित हुए थे और वो कैसे रिकवर हुए। यानी कि कोविन नाम का जो ऐप है ये जो गवर्नमेंट लॉन्च करने की तैयारी में है। तो Vodafone Idea लिमिटेड जो है इस भी इस कोविन विन ऐप के ज़रिए जो है अपनी प्रस्ताव रखने की बात कर रहा है और कोशिश में लगा हुआ है कि वो भी इसमें पार्टिसिपेट करें, क्योंकि गवर्नमेंट के लिए सीरम तो बन गया दोस्तों, वैक्सीन का वैक्सीन तो बन गया, कोरोना वायरस का वैक्सीन बन गया, लेकिन इसके टीके लगाने और इसके रख रखाव, इसके ट्रांसपोर्टेशन और इसके एक्सपायरी और इसके प्रोडक्शन और इसकी साफ़ सफाई और मतलब पूरा का पूरा एक इको सिस्टम बनाने में जो है, इको सिस्टम बनाने में अभी सरकार के लिए एक बहुत बड़ा चुनौती का काम है, क्योंकि फिजिकल तरीकों से इसको हैंडल करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि टेक्निकल का सहारा लेना पड़ेगा। तो Vodafone Idea लिमिटेड इन कंपनियों को जो है टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए प्रस्ताव रख रही है और यदि गवर्नमेंट और ये कंपनियां जो है हाँ भर देती हैं तो फिर Vodafone Idea लिमिटेड में फिर से एक बड़ी लॉन्ग छलांग लगती हुई आपको देखने को मिल सकती है। हालांकि Vodafone Idea लिमिटेड में आज गिरावट देखने को मिली, तकरीबन जो है Vodafone Idea लिमिटेड में जो है आज पाँच परसेंट मोटा मोटी पाँच परसेंट का गिरावट देखने को आपको मिला, लेकिन इससे आपको घबराने की बात नहीं है।
आज की रेट में 4.76 परसेंट की गिरावट हुई। इसके अलावा एक और न्यूज आ रही है दोस्तों, हॉट स्टॉक न्यूज है। Vodafone Idea लिमिटेड और इंद्रप्रस्थ गैस, ये दोनों जो है शॉर्ट टर्म में एक बढ़िया मुनाफा देने के लिए तैयार हैं। बड़े बड़े रिसर्चर्स और जो एनालिटिक हैं, जो मार्केट को रिसर्च कर रहे हैं, उनका मानना है कि हॉट स्टॉक्स में इस समय Vodafone Idea लिमिटेड और इंद्रप्रस्थ गैस जो है बने हुए हैं और ये शॉर्ट टर्म के दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकते हैं। जहां तक की बात करें चार्ट पर, Vodafone Idea लिमिटेड जो है अपने 20 डे ईएमए यानी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को भी क्रॉस करता हुआ, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ईएमए का मतलब होता है दोस्तों एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, यानी कि 20 डे के मूविंग एवरेज और 5 डे के मूविंग एवरेज को भी क्रॉस करता हुआ नजर आ रहा है और आरएसआई भी इसका काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। और जो बड़े बड़े रिसर्चर्स हैं वो अपना एक रिपोर्ट पेश किए हैं जिसमें वो टारगेट बताए हैं stop loss Vodafone Idea limited के लिए दस रुपये नब्बे पैसे का और टारगेट रखे हैं बीस रुपये का। तो बीस रुपये का टारगेट कोई बहुत बड़ा टारगेट नहीं है दोस्तों। हालांकि आप आते ही ये सोचते हैं कि Vodafone Idea लिमिटेड में हमने आज पोजीशन बना लिया और कल जो है ट्वेंटी रुपीज़ का हो जाए, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि Vodafone Idea लिमिटेड अभी ग्यारह रुपये पचास पैसे से लेकर बारह रुपये पचास पैसे के बीच में कंसोलिडेट कर रहा है। और जी हाँ, आप लोगों ने देखा भी कि कई ट्रेडिंग सेशन से एक रुपये के बीच में घूम रहा था और मैंने बताया था आप लोगों को कि जिस दिन बारह रुपये पचास पैसे के ऊपर क्लोजिंग होगी उस दिन भयंकर तूफान आपको देखने को मिलेगा। और शुक्रवार के ट्रेडिंग सेशन में आप लोगों ने इस चीज़ को देखा भी। तो अभी थोड़ी सी आज जो रेड कैंडल बनी है दोस्तों, तेरह रुपये पचहत्तर पैसे जो गिर के नीचे आया है, तो ये गिरावट नहीं है दोस्तों, ये प्रॉफिट बुकिंग है। क्योंकि जब एक दिन में बारह परसेंट चौदह परसेंट किसी भी स्टॉक में बढ़ता है वो शेयर, तो उसमें प्रॉफिट बुकिंग भी होती है, क्योंकि लगातार कोई भी स्टॉक लगातार नहीं भाग सकता, उसको ठहरना पड़ेगा। यदि आपको देखिए, यदि आपको 50 किलोमीटर चलना है तो 5 किलोमीटर 10 किलोमीटर चलने के बाद आप रुकेंगे, थोड़ा सा वेस्ट रेस्ट करेंगे, उसके बाद रिफ्रेश होकर फिर आगे बढ़ेंगे। तो Vodafone Idea लिमिटेड में भी कुछ इसी तरीके का कार्य आपको जो है इसके वॉल्यूम चार्ट पर भी देखने को मिल रहा है। तो Vodafone Idea लिमिटेड में तेजी आएगी, लेकिन थोड़ा सा आपको अभी और होल्ड करना है, क्योंकि आप इन्वेस्टर हैं, ट्रेडर नहीं। बात करें आज के ट्रेडिंग सेशन में, तो आज जहां से क्लोजिंग हुआ था वहीं से ओपनिंग हुआ और वही उसका हाई रहा, क्योंकि मार्केट ओपन होते ही गिरावट आई और बारह रुपये साठ पैसे का आज Vodafone Idea लिमिटेड ने अपना लो बनाया। तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है दोस्तों, क्योंकि गिरावट और बढ़त तो होती है, लेकिन Vodafone Idea लिमिटेड भी तेरह रुपये पे क्लोजिंग दी है, यानी कि अभी तेरह रुपये का सपोर्ट बनाकर खड़ा हुआ है। आपको ये बात नहीं भूलनी चाहिए। बात करें आज के ट्रेडिंग वॉल्यूम में, तो आज के डेट में एनएसई पे उनचास करोड़ पैंतालीस लाख पंचानवे हज़ार पाँच सौ चार की क्वांटिटी में Vodafone Idea लिमिटेड में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से पंद्रह करोड़ पैंतीस लाख बत्तीस हज़ार चार सौ छब्बीस की क्वांटिटी में Vodafone Idea लिमिटेड में शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन thirty one point zero फोर परसेंट के करीब में जो है आज Vodafone Idea लिमिटेड में डिलीवरी उठती हुई दिखी। हालांकि शुक्रवार के दिन जो है एक अरब से ऊपर था। तो देखिए जब बड़ा प्रॉफिट होता है जिस दिन, तो उस दिन वॉल्यूम भी इंक्रीज होता है। और आज जो गिरावट आई है ये ऐसा नहीं है कि Vodafone Idea लिमिटेड में आई है, ये बाकी जितने भी दिग्गज हैं, चाहे वो बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक हो, मेटल के स्टॉक हो, ऑयल के स्टॉक्स हो, फार्मा के स्टॉक्स हो, सब में गिरावट आई है। मैं बात बोलता हूँ दोस्तों कि जब बरसात होगी तो बूंदाबांदी सबके ऊपर पड़ेगी, तो अभी आपको वेट करना चाहिए। यदि आप लोग बीस रुपये के लेवल पे खरीद के बैठे हैं, सॉरी बारह रुपये तेरह रुपये के लेवल पे खरीद के बैठे हैं, तो आपको वेट करना चाहिए। Vodafone Idea लिमिटेड आपको प्रॉफिट बुक करके जरूर देगा, लेकिन आप आते ही हड़बड़ाएंगे तो आपको कुछ नहीं होने वाला है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक अपने दोस्तों, मित्रों और अन्य लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि इस वीडियो का लाभ उन लोगों को भी हो सके। और हमेशा की तरह मुझे उम्मीद है कि इस बार भी आप इस वीडियो को खूब सारा लाइक देंगे ताकि हमारा हौसला बढ़ता रहे और हम आपके लिए नए से नए टेक्निकल और एजुकेशनल वीडियो स्टॉक मार्केट से लेकर आते रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।